English में हम कैसे कहेंगे कि मैं तुम्हारे बिना जीने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा, मैं भीख मांगने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा। या फिर अगर आपको इस तरीके से बोलना हो, मुझे बैडमिंटन खेलने से ज़्यादा अच्छा लूडो खेलना लगता है, मुझे तैरने से ज़्यादा अच्छा दौड़ना पसंद है, मुझे बोलने से ज़्यादा अच्छा करके दिखाना पसंद है। या फिर अगर आपको इस तरीके से बोलना हो, मुझे कॉफ़ी से ज़्यादा अच्छा चाय लगता है, मुझे दिल्ली से ज़्यादा अच्छा मुंबई शहर लगता है, मुझे दूध से ज़्यादा अच्छा दही लगता है, मुझे शाहरुख खान से ज़्यादा अच्छा सलमान खान लगता है। तो इस तरह के सेंटेंसेस को हम English में कैसे ट्रांसलेट करते हैं वो आज हम इस video में सीखने वाले हैं। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो पहले हम इस तरह के सेंटेंसेस पर गौर करते हैं। जब भी आपको इस तरीके से बोलना हो, मुझे दूध से ज़्यादा अच्छा दही लगता है, मुझे कॉफ़ी से ज़्यादा अच्छा चाय लगता है, मुझे दिल्ली से ज़्यादा अच्छा मुंबई शहर लगता है, मुझे शाहरुख खान से ज़्यादा अच्छा सलमान खान लगता है, मुझे सीता से ज़्यादा अच्छी गीता लगती है। तो जब भी आपको इस तरीके से कुछ भी बोलना हो तो इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने का तरीका होता है। सबसे पहले आपको लिखना है सब्जेक्ट और उसके बाद आपको लिखना है प्रीफर, फिर आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको ज़्यादा पसंद है, फिर लिखना है आपको टू और उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको कम पसंद है। तो चलिए इसे हम एग्जाम्पल से अच्छी तरीके से समझते हैं। तो हमारा पहला एग्जाम्पल है, मुझे कॉफ़ी से ज़्यादा अच्छा चाय लगता है, मुझे कॉफ़ी से ज़्यादा अच्छा चाय लगता है। I prefer tea to coffee, I prefer tea to coffee. तो मुझे ज़्यादा अच्छा क्या लगता है? मुझे ज़्यादा अच्छा चाय लगता है, मुझे कॉफ़ी से ज़्यादा अच्छा चाय लगता है, इसलिए पहले मैंने यहाँ पर लिखा है टी। और मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो चीज़ आपको ज़्यादा पसंद है उसे आपको पहले लिखना है और उसके बाद आपको टू लिखना है और उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको कम पसंद है। तो चलिए इसे हम और भी एग्जाम्पल से अच्छी तरीके से समझते हैं। तो हमारा अगला एग्जाम्पल है, मुझे दूध से ज़्यादा अच्छा दही लगता है, मुझे दूध से ज़्यादा अच्छा दही लगता है। I prefer curd to milk, I prefer curd to milk. मुझे ज़्यादा अच्छा दही लगता है, इसलिए पहले यहाँ पर मैंने लिखा है कर्ड, मतलब कि दही का English होता है curd. I prefer curd to milk, मुझे दूध से ज़्यादा अच्छा दही लगता है। ओके, तो चलिए देखते हैं कि हमारा अगला एग्जाम्पल क्या है। तो हमारा अगला एग्जाम्पल है, मुझे मछली से ज़्यादा अच्छा मीट लगता है, मुझे मछली से ज़्यादा अच्छा मीट लगता है। I prefer meat to fish, I prefer meat to fish. मुझे गीता से ज़्यादा अच्छी सीता लगती है, मुझे गीता से ज़्यादा अच्छी सीता लगती है। I prefer Sita to Geeta, I prefer Sita to Geeta. मुझे दिल्ली से ज़्यादा अच्छा मुंबई शहर लगता है। मुझे दिल्ली से ज़्यादा अच्छा मुंबई शहर लगता है। I prefer Mumbai to Delhi. I prefer Mumbai to Delhi. मुझे समर सीजन से ज़्यादा अच्छा विंटर सीजन लगता है। इसकी English क्या होगी ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, तो चलिए अब हम इस तरह के सेंटेंसेस पर गौर करते हैं। जब भी आपको इस तरीके से कुछ भी बोलना हो, मैं बोलने से ज़्यादा अच्छा करके दिखाना पसंद करता हूँ। मुझे लूडो खेलने से ज़्यादा अच्छा बैडमिंटन खेलना लगता है। मुझे तैरने से ज़्यादा अच्छा दौड़ना पसंद है। मुझे पढ़ने से ज़्यादा अच्छा लिखना पसंद है। तो जब भी आपको इस तरीके से कुछ भी बोलना हो तो इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने का तरीका होता है, दो तरीके से ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो हमारा पहला तरीका है, सबसे पहले आपको लिखना है सब्जेक्ट और उसके बाद आपको लिखना है प्रीफर, फिर आपको लिखना है वो काम जो आपको ज़्यादा पसंद है। लेकिन यहाँ पर वर्ब है इसलिए आपको वर्ब प्लस आईएनजी लिखना होगा। ओके, और उसके बाद आपको लिखना है टू और उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको करना कम पसंद है। लेकिन यहाँ पर वर्ब है इसलिए हम क्या लिखेंगे, वर्ब प्लस आईएनजी। इसे आप लोग एग्जाम्पल से अच्छी तरीके से समझ जाएंगे। अभी जो मैं आपको समझा रहा हूँ उसे अच्छी तरीके से समझिए। और हमारा दूसरा तरीका है, सबसे पहले आपको लिखना है सब्जेक्ट और उसके बाद आपको लिखना है प्रीफर और उसके बाद आपको लिखना है टू और उसके बाद आपको लिखना है वो काम करना जो आपको करना ज़्यादा पसंद है। लेकिन यहाँ पर आप वर्ब प्लस आईएनजी नहीं लगाएंगे, यहाँ पर आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में लिखेंगे। ओके, और उसके बाद आप लिखेंगे रादर देन, उसके बाद आप क्या लिखेंगे, रादर देन, और उसके बाद आप वो चीज़ लिखेंगे जो आपको करना कम पसंद है। लेकिन यहाँ पर वर्ब प्लस आईएनजी आपको नहीं लिखना है, यहाँ पर भी आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखना है। इसे इसे एग्जाम्पल से आप लोग अच्छी तरीके से समझ जाएंगे। तो हमारा पहला एग्जाम्पल है, मुझे तैरने से ज़्यादा अच्छा दौड़ना पसंद है। मुझे तैरने से ज़्यादा अच्छा दौड़ना पसंद है। I prefer running to swimming. I prefer running to swimming. मुझे ज़्यादा अच्छा क्या पसंद है, मुझे दौड़ना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो दौड़ना का English होता है रन, इसलिए यहाँ पर हमने लिखा है रनिंग, मतलब रन में अगर आईएनजी लगाएंगे तो रन का क्या हो जाएगा, रनिंग। और तैरना का English होता है स्विम, इसलिए इसमें आईएनजी लगाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, स्विमिंग। इसलिए मैंने आपको पहले ही बताया है कि दोनों साइड में आपको वर्ब प्लस आईएनजी लिखना है, लेकिन वो काम जो आपको ज़्यादा पसंद है उसको आपको पहले लिखना है और उसके बाद आपको टू लिखना है और उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको करना कम पसंद है। जैसे कि यहाँ पर मैंने क्या एग्जाम्पल दिया है, मुझे तैरने से ज़्यादा अच्छा दौड़ना पसंद है। I prefer running to swimming. इसे हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, मुझे तैरने से ज़्यादा अच्छा दौड़ना लगता है। तो दोनों का English वही होगा। और मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया था कि इस तरह के सेंटेंसेस को हम दो तरीके से ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो ये तो हमारा पहला तरीका हुआ, और दूसरा तरीका के अनुसार क्या बनेगा, सबसे पहले हम लिखेंगे I prefer, I prefer to run rather than swim. I prefer to run rather than swim. मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पर आपको वर्ब प्लस आईएनजी नहीं लिखना है, यहाँ पर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिखना है। तो मुझे ज़्यादा अच्छा क्या लगता है? दौड़ना। तो पहले हम क्या बोलेंगे? I prefer to run rather than swim. I prefer to run rather than swim. इसे आप लोग एग्जाम्पल से और भी अच्छी तरीके से समझिए। मुझे बोलने से ज़्यादा अच्छा करना पसंद है। मुझे बोलने से ज़्यादा अच्छा करना पसंद है। I prefer doing to saying. I prefer doing to saying. इसे हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, I prefer to do rather than say. I prefer to do rather than say. मुझे लिखने से ज़्यादा अच्छा पढ़ना पसंद है। मुझे लिखने से ज़्यादा अच्छा पढ़ना पसंद है। I prefer reading to writing. I prefer reading to writing. इसे हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, I prefer to read rather than write. I prefer to read rather than write. मुझे पढ़ने से ज़्यादा अच्छा खेलना पसंद है। मुझे पढ़ने से ज़्यादा अच्छा खेलना पसंद है। I prefer playing to studying. I prefer playing to studying. इसे हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, I prefer to play rather than study. I prefer to play rather than study. मुझे बैडमिंटन खेलने से ज़्यादा अच्छा लूडो खेलना पसंद है। मुझे बैडमिंटन खेलने से ज़्यादा अच्छा लूडो खेलना लगता है। तो इसकी English क्या होगी ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, तो चलिए अब हम इस तरह के सेंटेंसेस पर गौर करते हैं। जब भी आपको इस तरीके से कुछ भी बोलना हो, मैं तुम्हारे बिना जीने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा, मैं भीख मांगने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा। तो जब भी आपको इस तरीके से कुछ भी बोलना हो तो इस तरह के सेंटेंसेस का तरीका होता है जो मैंने अभी आपको पहले सिखाया है ना, एकदम सेम Structure है, सिर्फ आपको सब्जेक्ट के बाद आपको वुड लगाना है। मतलब कि आप इसे कैसे बोल सकते हैं, सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे और उसके बाद आप लिखेंगे वुड और उसके बाद आप लिखेंगे प्रीफर, उसके बाद आपको लिखना है वो चीज़ करना जो आपको करना ज़्यादा पसंद है, और यहाँ पर भी आपको वर्ब प्लस आईएनजी लिखना है, और उसके बाद आपको लिखना है टू, और उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको करना कम पसंद है, और यहाँ पर भी आपको वर्ब प्लस आईएनजी लिखना है। ओके, और हमारा दूसरा तरीका है, इसे हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है सब्जेक्ट, और उसके बाद आपको लिखना है वुड, और उसके बाद आपको लिखना है प्रीफर, और उसके बाद आपको लिखना है टू, और उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको करना ज़्यादा पसंद है, लेकिन यहाँ पर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिखना है। ओके, और उसके बाद आपको लिखना है रादर देन, और उसके बाद आपको क्या लिखना है रादर देन, और उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको करना कम पसंद है। तो ये तो चलिए इसे हम लोग एग्जाम्पल से अच्छी तरीके से समझते हैं। तो हमारा पहला एग्जाम्पल है, मैं भीख मांगने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा। मैं भीख मांगने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा। I would prefer dying to begging. I would prefer dying to begging. इसे हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, I would prefer to die, I would prefer to die rather than beg, I would prefer to die rather than beg. तो इन दोनों तरीकों में से जो आपको ज़्यादा अच्छा लगे आप उसका यूज कर सकते हैं। लेकिन एक बात आप हमेशा याद रखिएगा कि सबसे पहले आपको वो चीज़ लिखना है जो आपको करना ज़्यादा पसंद है, उसके बाद आपको वो चीज़ लिखना होता है जो आपको करना कम पसंद है। ये तीनों सिचुएशन में ऐसा होता है, ये तो आपको अभी तक समझ में आ ही गया होगा। ओके, मैं तुम्हारे बिना जीने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा, मैं तुम्हारे बिना जीने से ज़्यादा अच्छा मरना पसंद करूंगा। तो इसका English क्या होगा ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा। ओके, ये video आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। तो चलिए अब मैं चलता हूं और मिलूंगा अगले video में। Thank you so much, bye bye.